Hi friends, welcome to ITI goal technical channel में आपका स्वागत है। Daily current affairs, vacancies information, ITI से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप उसे देखें। यदि आपको सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि यह कॉम्पिटिशन की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। इसलिए चलिए हम सेशन की ओर चलते हैं। अब यदि आप हमारे चैनल ITI GOAL TECHNICAL पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। और आज हम पढ़ेंगे 23 February 2021 से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन बनेंगे वह इस वीडियो में पढ़ेंगे। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल की लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड कर लीजिए ताकि एग्जाम के टाइम पर आप आसानी से रिवीजन कर सकते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व चिंतन दिवस कब मनाया गया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 22 फरवरी। प्रत्येक वर्ष 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस मनाया जाता है। जो लोग अधिक चिंतित होते हैं उन्हीं की याद में यह दिवस मनाया जाता है। विश्व में स्काउट गाइड के जन्मदाता लॉर्ड बेडेन पावेल व लेडी बेडेन पावेल का जन्म दिवस को विश्व चिंतन दिवस के रूप में बड़े धूमधाम से स्कूलों में मनाया जाता है। स्काउट गाइड के जन्मदाता, तो अब देख लेते हैं स्काउट गाइड के जन्मदाता कौन है। यह स्काउट गाइड कार्यालय में पावेल दंपति का जन्म दिन पर यह दिवस मनाया जाता है। और यह बताया जाता है कि लॉर्ड पावेल का जन्म 22 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को हुआ था तथा लेडी पावेल का जन्म 22 फरवरी अठारह सौ उन्नाबे या 1889 में हुआ था। आप दोनों का जन्म याद रखिएगा, लॉर्ड पावेल का हुआ था अठारह सौ सत्तावन में और लेडी पावेल का हुआ था अठारह सौ उन्नाबे में। तो इन दोनों के लिए यह दिवस मनाया जाता है। वहीं दीपेंद्र कौर ने कहा कि बेडन पावेल की प्रेरणा पाकर भारत में जनपद निवासी श्री राम वाजपेयी स्काउट गाइड का प्रचार प्रसार इन्होंने भी किया था। भारत में स्काउट गाइड का प्रचार प्रसार किसने किया था? तो श्री राम वाजपेयी ने। आप इनका नाम भी जरूर याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में साइंस सिटी परियोजना प्रारंभ करने की घोषणा की है? तो यह उत्तराखंड की देहरादून में साइंस सिटी परियोजना प्रारंभ करने की घोषणा की है। तो अब बात कर लेते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड की स्थापना की गई थी सन 2000 में और किस राज्य से अलग करके? तो उत्तर प्रदेश राज्य से अलग करके एक नया राज्य बनाया था उत्तराखंड। और उत्तराखंड की सीमा लगती है हिमाचल प्रदेश से और हरियाणा से और उत्तर प्रदेश से, और देशों में चाइना से भी इसकी सीमा लगती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड के बारे में प्रमुख तथ्य जान लेते हैं। तो यहाँ पर अभी प्रेजेंट टाइम पर राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य और मुख्यमंत्री है त्रिवेंद्र सिंह रावत। उत्तराखंड को पहले उत्तरांचल के नाम से भी जाना जाता था, लेकिन 2007 में, कब? 2007 में इसका नाम बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया। उत्तरांचल से उत्तराखंड कब? 2007 में, यह आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत गणराज्य के 27वें राज्य के रूप में इसे शामिल किया गया था और राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ पर है? नैनीताल में। साक्षरता दर 79.63% है, पुरुषों की साक्षरता दर है।
88.33% और लेडीज़ की साक्षरता दर है इसमें 70.70। और लिंगानुपात है यहाँ पर नौ सौ तिरसठ, यानी कि एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तिरसठ महिलाएं हैं। और यहाँ पर प्रथम राज्यपाल हुआ करते थे सुरजीत सिंह बरनाला और प्रथम मुख्यमंत्री थे यहाँ पर नित्यानंद स्वामी। और यहाँ की प्रमुख नदियाँ गंगा, यमुना, भागीरथी, गौरी, अलकनंदा, कोशी, शारदा, रामगंगा, मंदाकिनी और झिलांगना। यहाँ की प्रमुख झीलें हैं भीमताल, देवरिया ताल, डोडी ताल, नैनीताल और रूपकुंड झील, सात ताल, नीलताल, यानी कि जितने भी ताल नाम से जो झील है वह सारी की सारी उत्तराखंड में ही है, आप इसे याद रखिए। ताल वाली झील उत्तराखंड में, नाग वाली झील है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ की प्रमुख बोलियाँ है गढ़वाली, कुमाऊनी और आदि। और यहाँ के प्रमुख मेले और उत्सव है अर्ध कुंभ मेला और हरिद्वार मेला। और चार धाम है यहाँ पर बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री। और प्रमुख जनजातियाँ यहाँ पर जौनसारी, थारू, राजी, बुक्शा और भोटिया यहाँ की प्रमुख जनजातियाँ हैं। सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है नंदा देवी 7816 मीटर, जो भारत का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में अपना अभी तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया दिया? उत्तर प्रदेश ने अपना सबसे बड़ा बजट पेश करने की घोषणा की है अभी तक का। यह है यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और यहाँ के वित्त मंत्री है यह कौन? सुरेश कुमार खन्ना, जिन्होंने अभी हाल ही में यानी कि कल ही यह बजट पेश किया है उत्तर प्रदेश का अभी तक का सबसे बड़ा बजट। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, जो गोमती नदी के किनारे है और यहाँ पर राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल। कौन है? आनंदीबेन पटेल यहाँ पर राज्यपाल हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार भारत में सर्वाधिक वायु प्रदूषण से प्रभावित होने वाला देश का शहर कौन सा है? तो यह है दिल्ली, इसमें पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर है मुंबई और तीसरे नंबर पर है बेंगलुरु। दिल्ली में लगभग चौवन हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है इस वर्ष वायु प्रदूषण से। तो यह बहुत ही खराब आंकड़ा या फिर अच्छी बात नहीं है हमारे देश के लिए। और पिछले वर्ष दुनिया के पांच बड़े शहरों में वायु प्रदूषण की बात करें तो इसमें दिल्ली शीर्ष पर रहा है, जिसमें कि चौवन हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है और इससे 528 अरब रुपए का नुकसान हुआ है दिल्ली सरकार को। और यह दिल्ली के 13% सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी की 13% के बराबर है। और उसके बाद में जापान की राजधानी टोक्यो में भी चालीस हज़ार लोगों की मौत हुई है, जिससे कि 3122 अरब रुपए का नुकसान हुआ है जापान को। दुनिया की बड़ी आबादी वाले प्रदूषित महानगर देख लेते तो इसमें भारत का दिल्ली शहर पहले स्थान पर है, जिसमें कि तीन करोड़ लोग प्रभावित है वायु प्रदूषण से। और मैक्सिको, मैक्सिको की मैक्सिको सिटी 2.2 करोड़ लोग प्रभावित है। यहाँ पर ब्राज़ील का साओ पाउलो है 2.2 करोड़ और चीन का शंघाई है इसमें 2.6 करोड़ लोग और जापान का टोक्यो है इसमें 3.7 करोड़ लोग इससे प्रभावित होने की कगार पर है। यह अनुमानित आंकड़ा है। क्या है? अनुमानित आंकड़ा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। दिल्ली की राजधानी है नई दिल्ली और यहाँ पर मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल है अनिल बैजल। कौन है? अनिल बैजल। तो इसका right answer option number A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि आप हमारे channel ITI goal technical पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप उसे देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने एक मंदिर के एक रथ का उद्घाटन किया? तो यह आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी जी ने एक मंदिर में एक रथ का उद्घाटन किया है। यही है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी और इन्होंने ही अभी यह प्रसार इस मंदिर में रथ का उद्घाटन किया है। और मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने आंध्र प्रदेश के लक्ष्मी नारसिंह स्वामी मंदिर के रथ का उद्घाटन किया और इसकी खास बात यह है कि यह एक करोड़ रुपए में बनकर तैयार हुआ है और उसके बाद में छः बड़े ठोस पहिए लगाए गए हैं जो मात्र सिर्फ और सिर्फ लकड़ी के बने हुए हैं और इसमें हाइड्रोलिक ब्रेक का भी उपयोग किया गया है। और यह रथ सात मंजिला रथ है और यह चालीस फीट लंबा है। कितने फीट लंबा है यह रथ? चालीस फीट। तो इसका राइट आंसर है भाषाई आधार पर गठित होने वाला यह पहला राज्य जिसका गठन किया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को। यहाँ पर राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन, मुख्यमंत्री है जगन मोहन रेड्डी और विधानमंडल है द्विसदनीय विधान परिषद है जिसमें अट्ठावन सीटें। कितने हैं? अट्ठावन सीटें और विधानसभा में एक सौ छिहत्तर सीटें हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने वीरता पुरस्कार पाने वाले के लिए नगद राशि को दस गुना बढ़ा दिया गया है? तो यह भी आंध्र प्रदेश में ही किया गया है। जो वीरता पुरस्कार मिलते थे परमवीर चक्र वगैरह, इनकी राशि पहले थी दस लाख रुपए, जिसे अब बढ़ा बढ़ाकर एक करोड़ रुपए कर दिया गया है। सीधे सीधे इसे दस गुना बढ़ा दिया गया है। और जो इनसे छोटे पुरस्कार होते थे जिनमें आठ लाख मिलते थे उन्हें अब अस्सी लाख दिए जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात है आंध्र प्रदेश राज्य के लिए। तो इसका right answer option number C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्र प्रथम 82 वर्षों में स्वर्णिम गाथा नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? यह हमारे प्रेजेंट टाइम के गृह मंत्री अमित शाह ने इस बुक का विमोचन किया। अब देख लेते हैं, यही है प्रेजेंट टाइम के हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी, जिन्होंने अभी यह इस बुक का विमोचन किया है। और यह सीआरपीएफ के ऊपर लिखी एक बुक है, यानी कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के लिए। और इस बुक का विमोचन तो किया है इन्होंने, और इसमें सीआरपीएफ के गरिमामय इतिहास और उनकी संपूर्ण यात्रा, चुनौतियों और सफलताओं को संपूर्ण दर्शाया गया है इस बुक में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शिको हाशिमोतो को टोक्यो ओलंपिक 2020 का अध्यक्ष चुना है, वह किस देश से? तो वह जापान से है, जिसको अभी अध्यक्ष चुना गया है इसका। 2020 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कोरोना वायरस महामारी की वजह से टोक्यो ओलंपिक आयोजन एक साल के लिए टाल दिया गया था और अब यह 2021 में होने जा रहा है, जिसका आयोजन होगा कब? 24 जुलाई 2020 से 9 अगस्त 2020 के बीच होना था, लेकिन अब यह होगा एक वर्ष बाद सीधे सीधे 23 जुलाई से 2021 से लेकर 8 अगस्त 2021 तक। और खेलों की मेजबानी के लिए तीन शहरों ने अपनी बोली पेश की थी, जैसे कि टोक्यो, मैड्रिड और इस्तांबुल। तो ओलंपिक खेलों की संस्था अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने 7 सितंबर 2013 को ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में अपने 125वें अधिवेशन में टोक्यो को इसका मेजबान शहर बनाया है, जिसका नाम ही पड़ गया अभी कि टोक्यो ओलंपिक 2020। तो जो ओलंपिक मंत्री है जापान की, उनको इसका अध्यक्ष बनाया है। अब यह अध्यक्ष बनाया है जापान की ओलंपिक मंत्री को। तो अब बात कर लेते हैं जापान की। जापान की राजधानी है टोक्यो, जो होन्शू द्वीप पर है। कहाँ पर है? होन्शू द्वीप पर। यहाँ की मुद्रा एन है। प्रधानमंत्री है योशिहिदे सुगा और यहाँ पर संसद का नाम है डाइट। आप इसे जरूर याद रखिए, कई बार एग्जाम में पूछा गया है भारत में। और भारत और जापान के मध्य होने वाले प्रमुख संयुक्त सैन्य अभ्यास है जिमैक्स, जो नौसेना के मध्य शेड होता है। नौसेना के मध्य भारत, जापान और चीन, यह तीन देशों के मध्य होता है। कैजिन संधि अभ्यास होता है, नौसैनिक अभ्यास है। और शिन्यू मैत्री होता है, वायुसैनिक अभ्यास जो भारत और जापान के मध्य होता है। C T T T X यानी कि counter terrorism table top exercise, यह होता है भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया चार देशों के मध्य में। नेक्स्ट है इसमें जापान के चार बड़े द्वीप है, कौन से? होन्शू, होक्काइडो, क्यूशू और शिकोकू। आप इन्हें भी जरूर याद रखिए, जो कि इसकी राजधानी होन्शू द्वीप पर है। और जापान को सूर्योदय का देश, सुकुमार फूलों का देश और पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन भी कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी फ्यूजियामा सुसुप्त यहीं पर अवस्थित है। और जापान का मानचेस्टर ओसाका कहलाता है। जापान का पिट्सबर्ग यावाटा हो कहलाता है। और जापान का डेट्राइट या ब्रेडफोर्ड कहा जाता है नगोया को। और जापान में लगातार नौवीं बार अपने रक्षा बजट में वृद्धि की है, जो पिछले वर्ष के मुकाबले में जापान के रक्षा बजट में एक दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि की है। और यह वृद्धि कब की है, यह भी डेटा आप याद रखिएगा। लास्ट वृद्धि की है इन्होंने 21 दिसंबर 2020 को। जापान की अर्थव्यवस्था दुनिया की तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था है। तो अब मैंने जापान के बारे में आपको काफ़ी जानकारी दे दी, तो इसका right answer option number D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि आप हमारे channel I T goal technical पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार सड़क हादसों से जो दुर्घटना होती है उसमें भारत में कितने प्रतिशत होती है? तो पूरी दुनिया की में जो 100% सड़क दुर्घटनाएं होती है उसमें से भारत में 11% सड़क दुर्घटनाएं होती है। तो यह बहुत ही चिंताजनक विषय है हमारे लिए। तो आप इस इमेज के माध्यम से समझ सकते हो, भारत में दुनिया के मात्र 1% वाहन है। कितने प्रतिशत? 1% वाहन है, ओनली फॉर 1%। लेकिन सड़क दुर्घटना में विश्व भर में होने वाली मौतों का 11% हिस्सा यहीं पर मौत होती है। और विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार यह जानकारी दी गई है। और भारत में सालाना करीब साढ़े चार लाख सड़क दुर्घटनाएं होती है, जिसमें से डेढ़ लाख लोगों की मौत हो जाती है ऑन the spot. और देश में हर घंटे में तिरपन सड़क दुर्घटनाएं होती है, जिसमें कि हर चार मिनट में एक व्यक्ति की मौत हो जाती है। कहाँ पर? भारत में।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? तो यह जीता है, सॉरी यह ऑप्शन, तो इसका राइट आंसर है option number D Naomi Osaka, जो जापान की है प्लेयर। इन्होंने यह खिताब जीता है अभी जेनिफर ब्रेडी को हराकर। तो अब बात कर लेते हैं इसकी। यही है जापान की best tennis player Naomi Osaka, जिन्होंने अभी यह खिताब जीता है और इन्होंने जापान की स्टार टेनिस प्लेयर है यह, और पहला खिताब इन्होंने जीता था 2019 में ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो अभी जीता है वही। और इसके अलावा दो बार यूएस ओपन जीता है महिला सिंगल्स टाइटल का खिताब। और इस तरह से उनका यह चौथा खिताब है। और उन्होंने फाइनल में ब्रेडी को 6-4 6-3 से मात दी है। किससे? 6-4 और 6-3 से। और इन्होंने यह मतलब आठवीं बार खेला है और इसमें से चार खिताब जीत चुकी है यह। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 1905 में और इसके अभी तक एडिशन हो चुके हैं 2019 के हिसाब से 109 और इसका लोकेशन है मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया। और आगे देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया है। सरफेस है, सरफेस किस सरफेस पर होता है? तो यह ग्रास यानी कि घास के मैदान में होता है। मैं अब आपको चारों ग्रैंड स्लैम जो होते हैं उनके बारे में जानकारी दे देता हूँ। तो वर्ष के स्टार्ट में होता है सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन टूर्नामेंट की तिथि इसमें 18 जनवरी से 31 जनवरी के मध्य, लेकिन थोड़ा आगे पीछे हो जाता है। स्थान है मेलबर्न पार्क मेलबर्न में। और करंट मेन सिंगल चैंपियन इसमें नोवाक जोकोविच और करंट वुमेन सिंगल इसमें सिमोना हालेप है। कौन है? सिमोना हालेप। और फ्रेंच ओपन है, टूर्नामेंट की तिथि है इसकी मई से जून में और स्थान इसका रोलैंड गैरोस पेरिस में। और करंट मेन सिंगल है इसमें राफेल नडाल और फीमेल में इसमें सिमोना हालेप। करंट चैंपियन यानी कि लास्ट ईयर की बात है, 2020 का बताया जा रहा है। और विंबलडन ओपन में है, इसका जून से जुलाई में होता है और इसका स्थान है ऑल इंग्लैंड टेनिस क्लब, यानी कि टेनिस क्लब जो इंग्लैंड के कोई भी टेनिस क्लब में हो सकता है। और इसका मेंस सिंगल चैंपियन है राफेल नडाल और महिलाओं में है इसमें सिमोना हालेप। यूएस ओपन की बात करती है अगस्त सितंबर में होता है और फिनिशिंग मोडेज मीटोज न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क में होता है। इसमें है मेन सिंगल में राफेल नडाल और वुमेन सिंगल में इसमें किम्स क्लिस्टमर्स। और अब मैं आपको इसकी ट्रिक बता देता हूँ सभी की। तो इसकी ट्रिक है अफ वाह, आप इसे अफवाह से याद रख लीजिएगा। पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर होता है फ्रेंच ओपन, फिर होता है विंबलडन ओपन और फिर होता है यूएस ओपन। आप इस अफवाह से इसे याद रख सकते हैं आसानी से। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर है। चलिए आज का सेशन यही समाप्त होता है। इसी तरह के नॉलेजफुल वीडियो पाने के लिए और daily current affairs, vacancies information और आईटीआई से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडियो बनाऊं सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसे देखें। यदि सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you so much watching for my video. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।